हेलो स्टूडेंट, गुड आफ्टरनून। कैसे हो आप सब? एक बार आप सभी का फिर से स्वागत हमारे YouTube channel study with reading में। स्टूडेंट, आज का टॉपिक आप देख रहे हैं क्या है, उत्तर प्रदेश police constable exam जो 28 जनवरी 2019 को हुआ था इवनिंग शिफ्ट में, उसका आज सेकंड पार्ट है। जिन्होंने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा वो प्लीज़ प्लेलिस्ट में वीडियो सेव है, वो जाके एक बार ज़रूर देखें। आज के प्रैक्टिस सेट शुरू करने से पहले आप सब वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। पहला प्रश्न है, नंबर है इसका 114वां। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो रेखांकित शब्दों के सही अव्यय के भेद हों। दरवाजे के बाहर कोई खड़ा है, कोई खड़ा है, ये कैसा अव्यय है? समुच्चय बोधक है, विस्मयादि बोधक है, या संबंध बोधक है, या निपात है? तो दरवाजे के बाहर कोई खड़ा है तो संबंध बोधक हो जाएगा। कोई मतलब कि कोई तो खड़ा ही है, तो संबंध हो जाएगा कि बाहर कोई खड़ा है, तो सही जवाब हो जाएगा इसका ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प में से उस सही विकल्प का चयन करें जो अशुद्ध वाक्य के शुद्ध रूप का सबसे अच्छा विकल्प है। तो जो वाक्य लिखा है मैंने गांव जाना है, ये अशुद्ध वाक्य है, इसका सबसे शुद्ध वाक्य कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? मैं गांव जाना जाना है, मुझे गांव जाना है, मेरे को गांव जाना है, डी क्या है, मेरे को गांव जाना है। तो मैंने गांव जाना है, इसका सही शुद्ध रूप कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन बी, मुझे गांव जाना है। अब नेक्स्ट है कि 116 नंबर का, छंद में प्रयुक्त अक्षर को क्या कहा जाता है? जो छंद में प्रयुक्त अक्षर होते हैं उनको क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए है व्यंजन, ऑप्शन बी है चरण, ऑप्शन सी है मात्रा, ऑप्शन डी है वर्ण। बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है जो प्रीवियस ईयर का है, आप इसको जरूर सॉल्व करें। तो आपको बताना है कि छंद में प्रयुक्त अक्षर को क्या कहा जाता है। व्यंजन, चरण, मात्रा या वर्ण, आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो सही ऑप्शन हो जाएगा मात्रा। अब नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए मुहावरे का सही अर्थ वाला विकल्प है। तो लोहा मानना, लोहा मानना का सही मुहावरा क्या हो जाएगा? इसका अर्थ क्या हो जाएगा? मूर्ख बनाना, प्रभाव मानना, हार मानना या लाभ होना। तो आपके पास पर्याप्त समय है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा लोहा मानने का ऑप्शन बी, प्रभाव मानना। अब नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न 118, रसों का राजा किसे, किस रस को माना जाता है? रसों का राजा किस रस को माना जाता है? करुण रस, श्रृंगार रस, वीर रस या हास्य रस। तो आपको बताना है कि रसों का राजा किसे कहा जाता है। क्वेश्चन ज़्यादा टफ भी नहीं था और न ज़्यादा सरल था, क्वेश्चन जो है मीडियम था, इसलिए आपको इसका जवाब तो पता ही होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, श्रृंगार रस।
अब नेक्स्ट है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो निर्देशानुसार वाक्य परिवर्तन वाला सही विकल्प है। आप इस किताब को पढ़ रहे हैं, कर्मवाच्य। इसका आपको कर्मवाच्य बताना है। इस किताब को आपके द्वारा पढ़ा गया है, क्या आपने इस किताब को पढ़ा, यह किताब आपके द्वारा पढ़ी गई, आपने यह किताब पढ़ी। तो बताएं कि आप इस किताब को पढ़े हैं, इसका कर्मवाच्य क्या हो जाएगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, इस किताब को आपके द्वारा पढ़ा गया। अब नेक्स्ट है कि किसी के द्वारा कहे गए बात वचन को ज्यों का त्यों लिखने के लिए किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यह शब्द किसका है? सुभाष चंद्र बोस जी का। अगर इसे आपको लिखना है तो आप इसे किस चिन्ह में लिखेंगे? योजक में, उद्धरण में, अल्प विराम में या अर्ध विराम में। तो किसी के द्वारा कहे शब्द को ज्यों का त्यों लिख देना, उसके लिए हमें उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जिसे इन्वर्टेड कामा बोलते हैं। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से दिए गए शब्द के सही समास वाला विकल्प पहचानिए। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि मैंने समास का टॉपिक स्टार्ट कर दिया है, संधि पूरा कंप्लीट हो गया है, तो आप प्लेलिस्ट में ज़रूर वॉच करें। तो चंद्रशेखर में बताएं कि इसका जो है समास क्या हो जाएगा। चंद्र है शिखर पर जिसके, चंद्र है जिसका नाम, चंद्र के समान है जो, या चंद्र के जैसा है जो। तो इसका सही जवाब हो जाएगा चंद्र है शिखर पर जिसके, यानी कि शंकर भगवान। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से उस विकल्प का चयन करें जो शब्द वाक्य का सबसे अच्छा एक शब्द विकल्प है। जिसका उत्साह नष्ट हो गया हो, जिसका उत्साह नष्ट हो गया हो उसे क्या कहते हैं? उत्साही, उद्यमी, हतोत्साहित या जिज्ञासु। स्टूडेंट्स आपको सही विकल्प का चूज करना है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, हतोत्साहित, जिसका उत्साह नष्ट हो गया हो। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से एक शब्द दिए गए अनेकार्थी शब्दों का एक अर्थ है, उस शब्द को चुने। तो इसका बताना आपको जलज का अनेकार्थी शब्द क्या हो जाएगा? जहाज, मछली, चतुर या हाथी। तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा स्टूडेंट, कौन सा ऑप्शन? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, जलज का मछली हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो निम्न वाक्य का पूर्वकालिक क्रिया परिवर्तन वाक्य बताता है। बच्चों ने गृह कार्य किया, वह खेलने लग गए। तो बताना, बच्चों ने गृह कार्य किया, वह खेलने लग गए। तो इसका बताएं पूर्वकालिक क्रिया क्या हो जाएगा। तो बच्चे आपको सही जवाब बताना, आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा।
तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, बच्चे गृहकार्य करके खेलने लगे। अब नेक्स्ट है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में में से रेखांकित पद के उचित कारक को पहचानिए। हे प्रभु रक्षा कीजिए। हे प्रभु यह कैसा वाक्य है? संबोधन कारक, अधिकरण कारक, संबंध कारक या कर्म कारक? हे प्रभु आप देख रहे हैं इनमें संबोधक मार्क भी लगा है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, संबोधन कारक। अब नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो निर्देशानुसार वाक्य परिवर्तन वाला सही विकल्प है। बच्चों ने खेल खेला, तो आपको बताना है कि इसका सही वाक्य क्या हो जाएगा। बच्चों ने खेल खेला भविष्य काल क्या होगा? बच्चे खेल खेल चुके हैं, बच्चे खेल रहे हैं, बच्चे खेल चुके होंगे, बच्चे खेल खेलेंगे। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, बच्चे खेल खेलेंगे। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं जिनमें से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द का सही स्त्रीलिंग शब्द है। राजपूत का स्त्रीलिंग शब्द बताना है। राजपुतानी, राजपुताई, राजपूतरीन या राजपूती। तो राजपूत का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा? आपको सही ऑप्शन चूज करना है। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, राजपुतानी। अब नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं जिनमें से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द का सही स्त्रीलिंग शब्द है। आपको अब की बार तपस्वी का स्त्रीलिंग बता, बताना है। तपस्विनी, ऑप्शन बी क्या है? तपस्विनी, ऑप्शन सी तपस्वीन, ऑप्शन डी क्या है? तपस्वी। तो आपको तपस्वी का सही स्त्रीलिंग बताना है, तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए तपस्विनी। अब नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्द का सही बहुवचन रूप वाला विकल्प पहचानिए। ऑप्शन क्या है आपका? तलवार का आपको बहुवचन बताना है। तलवार का तलवारें, ऑप्शन बी क्या है? तलवारों, ऑप्शन सी तलवार, ऑप्शन डी तलवारें। तो आपको बताना है कि तलवार का बहुवचन क्या हो जाएगा। आपके पास पर्याप्त समय स्टूडेंट, आपको बताना है कि इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो तलवार का सही हो जाएगा ऑप्शन ए तलवारें। ठीक है, अब नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। 130 नंबर का है, ह्रस्व व दीर्घ इनमें से किसके प्रकार हैं? जो ह्रस्व व दीर्घ स्वर होते हैं इनमें से किसके प्रकार हैं? मिस्टेक से मुंह से निकल गया, आपको अगर ध्यान दिए होंगे तो आपको आंसर पता चल गया होगा। स्वर है, व्यंजन है, वर्णमाला है या संयुक्त व्यंजन है। ह्रस्व व दीर्घ इनमें से किसके प्रकार हैं?
तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए स्वर के उदाहरण हैं। अब देखते हैं इनमें से कौन सा ऊष्म व्यंजन है। ऊष्म व्यंजन का मतलब होता है जिनके बोलने से मुख से गर्म वायु निकले, और यह चार होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? ये चार होते हैं, प्रकार के नहीं होते, ये चार होते हैं। अब इनमें से कौन सा ऊष्म व्यंजन है? या है, पा है, या बड़ा शाह है, या टा है? तो आपको सही ऑप्शन चूज करना है ऊष्म व्यंजन के लिए। तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, बड़ा शाह। अब नेक्स्ट देखते हैं, दी गई जोड़ियों में कौन सी जोड़ी सही संज्ञा व उससे बनने वाले विशेषण शब्द की है? आपको बताना है कि कौन सी जोड़ी सही संज्ञा व उससे बनने वाले विशेषण शब्द की है। ऐसा इसमें पूछा है कि शब्द जो संज्ञा है उससे बनने वाले विशेषण शब्द कौन से हैं। जैसे पक्ष का विशेषण पाक्षिक हो जाएगा, प्रेम का प्यार, सुख का दुख, स्वर्ण का सोना। तो सही जवाब हो जाएगा पक्ष का पाक्षिक विशेषण होता है। अब नेक्स्ट देखते हैं, दी गई जोड़ियों में कौन सी जोड़ी सही संज्ञा व उससे बनने वाले विशेषण शब्द की की है। क्वेश्चन रिपीट हो गया है, इसका तो जवाब आपको पता ही होगा, पक्ष का पाक्षिक हो जाएगा। ठीक है, और इसमें प्रेम का, प्रेम का तो वैसे पर्यायवाची हो जाएगा, प्रेम का प्यार, सुख का दुख, ये विलोम हो जाएगा, स्वर्ण का सोना, ये भी जो है समानार्थी शब्द हो जाएगा। ठीक है, इसमें विलोम सिर्फ सुख का दुख होगा। अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है कि सर्वनाम वाले वाक्यों में लिंग का पता किससे चलता है। जो सर्वनाम वाले वाक्य होते हैं उनमें लिंग का पता कैसे चलता है। जैसे वह पढ़ने जाती है, वह पढ़ता है। ठीक है, तो इनमें जो है सर्वनाम वह है, तो वह जो है वाक्य से कैसे पता चलेगा? वाक्य का प्रयोग करके या उसके क्रिया से या कर्म से किससे पता चलता है? तो सर्वनाम वाले वाक्य में लिंग का पता चलता है क्रिया से, कि वह लिखती है, लिखता है, ऐसे करके। जायसी द्वारा रचित प्रसिद्ध रचना कौन सी है? मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा प्रसिद्ध रचना कौन सी है? पद्मावत है, रसविलास है, विज्ञान गीता है या श्रृंगार लहरी है? तो आपको पता ही चल गया होगा, बहुत मशहूर पुस्तक है इनकी। तो आपको पता चल गया कि इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, जायसी की पद्मावत है। जायसी द्वारा रचित प्रसिद्ध रचना है पद्मावत। अब हम अपने नेक्स्ट प्रश्न को देख लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत दुर्दशा किस प्रसिद्ध लेखक द्वारा रचित उपन्यास है? एक चिड़िया है, जैसे मैं आपका क्लास लेने जाता हूँ, ये आके बैठ जाती छत पे और इसके बाद अपना गाना सुनाना स्टार्ट कर देती है।
शायद उड़ गई अब। भारत दुर्दशा किस प्रसिद्ध लेखक द्वारा रचित उपन्यास है? वृंदाला वृंदावन लाल शर्मा का है, देवकी नंदन खत्री का है, अयोध्या सिंह का है या भारतेंदु हरिश्चंद्र का है? तो भारतेंदु किसका है? भारतेंदु हरिश्चंद्र का। भारत दुर्दशा भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। नेक्स्ट है कि नीचे दी गई रचनाएं किस कवि की हैं? चिदम्बरा, उत्तरा, काला और बूढ़ा चांद, पल्लव। यह सभी रचनाएं किस कवि की हैं? सुमित्रा नंदन पंत का है, अज्ञेय का है या केदारनाथ सिंह का है या ऑप्शन डी क्या है, सुभद्रा कुमारी चौहान। तो चिदम्बरा, उत्तरा, काला और बूढ़ा चांद, पल्लव किसकी रचना है? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, सुमित्रा नंदन पंत की रचनाएं हैं। नेक्स्ट है कि सर्वेश्वर दयाल सक्सेना को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था? आपको बताना है। खूंटियों पर टंगे लोग, जंगल का दर्द, क्या कहकर पुकारूं, ऑप्शन डी क्या है, गर्म हवाएं। तो सर्वेश्वर दयाल शर्मा को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, खूंटियों पर टंगे लोग। अब नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो दिए गए पद्य के उचित अलंकार रूप का सबसे अच्छा विकल्प है। तो काली घटा का घमंड घटा, आपको बताना कि इसमें कौन सा अलंकार है। काली घटा का घमंड घटा, इसमें घटा और घटा दो बार आया है, एक काली घटा है, एक घमंड घटा। तो आपको बताना है इसमें कौन सा अलंकार हो जाएगा। इसका सही जवाब हो जाएगा यमक अलंकार। ठीक है, अब नेक्स्ट है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं जिनमें से उस विकल्प का चयन करें जो शब्द का सबसे अच्छा विकल्प है। जैसे पतन का, इसका अच्छा विकल्प कौन सा हो जाएगा? पतन का पत्ता होता हो जाएगा कि पतन का मतलब होता है गिरना, पतन का मतलब पुत्र, या फिर पतन का मतलब डी मतलब घर। आपको बताना है कि पतन का सबसे अच्छा विकल्प कौन सा है। पतन के लिए मतलब गिरना, पतन का अर्थ हो जाता है गिरना। अब नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द का सही समान अर्थ वाला शब्द है। जैसे नाश का सही और समान अर्थ कौन सा हो जाएगा? नाश का तबाही, नाश का उत्कर्ष, या फिर नाश का उत्थान हो जाएगा, या नाश का डी नवीन। आपको बताना है कि इसका समानार्थी शब्द बताने वाला कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो नाश का हो जाएगा ऑप्शन ए, नाश मतलब हो जाता है तबाही। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो सही विकल्प है। जैसे उपसर्ग शब्द के में लगते हैं। उपसर्ग वाक्य के अंत में लगता है या प्रारंभ में लगता है, क्रिया में लगता है, या ऑप्शन डी कुछ गलत लिखा होगा, इसको छोड़ दें। तो बताएं उपसर्ग शब्द के कहाँ लगता है? प्रत्यय शब्द के अंत में लगता है, ठीक है, और उपसर्ग जो है शब्द के प्रारंभ में लगता है, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से एक शब्द दिए गए शब्द का सही तद्भव रूप है। तद्भव रूप पूछ रहा है, जैसे कि कपोत ये तत्सम है, इसका तद्भव क्या हो जाएगा? ठीक है, तद्भव पूछ रहा है। तद्भव जो कि संस्कृत से बदलकर हिंदी में प्रयुक्त होते हैं उन्हें तद्भव कहते हैं, और तत्सम उसे कहते हैं जो संस्कृत से ही लिए गए हैं। जैसे कि कपोत आपका तत्सम शब्द है, तो कपोत का तद्भव हो जाएगा कबूतर। ठीक है, अब नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो प्रत्यय से नहीं बना है। प्रत्यय मैंने बताया कि वाक्य के अंत में लगता है, उपसर्ग जो है वाक्य के शुरू में लगता है, मतलब शब्द के शुरू में लगता है। तो चिकनाहट में, चांदनी में, खटास में या बा खूबी में। देखो बा खूबी ऐसे पढ़ रहे हैं ना, खूबी में बा उपसर्ग लगा है और बाकी सब में जो है क्या लगा है, प्रत्यय लगा है, तो बखूबी सही हो जाएगा। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो सही संधि विच्छेद वाला विकल्प है। उल्लास का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा आपको बताना है, और यह कैसा संधि है ये भी आपको कमेंट में ज़रूर बताना है। तो आपको बताना है इसका सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने संधि अभी तक नहीं देखा है थ्योरी क्लास, वो जाके ज़रूर देखें। दस से पाँच पाँच मिनट की वीडियो बनी है, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो सही जवाब हो जाएगा उल्लास का उतधन लाश। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से दिए गए शब्द के विपरीत अर्थ वाला विकल्प चुनिए। तो आपको संयोग का विपरीत अर्थ बताना है। संयोग का वियोग हो जाएगा या अवशेष हो जाएगा, दुरुपयोग हो जाएगा या ऑप्शन डी मिलन हो जाएगा। संयोग का विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? आपको अच्छे से स्टडी करनी है स्टूडेंट, जिससे कि आपका पेपर क्लियर हो जाए। तो सही जवाब हो जाएगा संयोग का वियोग, संयोग का विपरीत वियोग हो जाएगा। तो स्टूडेंट आज हमने फिर एक बार अपना प्रीवियस ईयर सॉल्व कर लिया है। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे दिया करें, और अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस ऑन करें। तो चलिए फिर कल मिलते हैं। आज, आज के लिए आप सभी को प्यारा सा जय हिंद, जय भारत।